नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Study with Neel में। दोस्तों mp gk ki series के अंदर अपन दो संभाग पढ़ चुके थे। नंबर एक अपन ने पढ़ा था जबलपुर संभाग और दूसरा अपन ने पढ़ा था रीवा संभाग। तो इन संभागों के बाद अपन आज बात करते हैं shahdol sambhag की। बात अगर दोस्तों shahdol sambhag की करें तो इसके अंदर कौन-कौन से जिले सम्मिलित हैं। इसमें मुख्य रूप से तीन जिले सम्मिलित हैं। उसमें से पहला है शहडोल, दूसरा umariya, तीसरा anuppur. चलिए दोस्तों मैप की तरफ चलते हैं तो देखते हैं कि कहाँ पड़ता है ये। यहाँ आपको दिख रहा होगा shahdol sambhag, ये मध्य प्रदेश का पूर्वी संभाग है। शहडोल जो यहाँ दिख रहा है ये दोस्तों इसका shahdol sambhag का संभागीय मुख्यालय है। तीन जिले हैं, umariya, शहडोल और anuppur. एक एक करके जिलों को समझते हैं अपन। सबसे पहला जिला देखते हैं shahdol jila. दोस्तों शहडोल जिले का नाम पड़ा है सहस्त्र प्लस डोल से मिलकर बना हुआ है, जिसका मतलब होता है हजारों तालाब। इसको बोला जाता है हजारों तालाबों की भूमि या फिर यहाँ पर हजारों तालाब पाए जाते हैं, इस कारण इसे क्या बोलते हैं, शहडोल जिला बोलते हैं। इसका नाम शहडोल इसी के नाम पर पड़ा है। आगे देखते हैं दोस्तों कि पांडवों ने अपना अज्ञातवास के दौरान जिस विराट नगर का वर्णन किया है वह शहडोल जिला मुख्यालय है। मतलब जब पांडव अज्ञातवास के टाइम पे थे तो जहां पर ये रुके थे अज्ञातवास में और जिस नगर का जिक्र आता है विराट नगर का, वो तत्कालीन क्या था, शहडोल ही था। विराटनगर क्या है, अभी शहडोल बन गया है। उस टाइम का विराटनगर था, अभी शहडोल बन गया है। आगे देखते हैं दोस्तों, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ओरिएंट पेपर, पेपर मिल के बारे में पूछा जाता है, कहाँ पर है ये, अमलाई, और किस जिले में पड़ती है ये, शहडोल जिले में पड़ती है। अगली बात करें दोस्तों सोहागपुर की। सोहागपुर प्रदेश का सबसे बड़ा कोयला क्षेत्र है। प्रदेश का यानी कि मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा कोयला क्षेत्र कौन सा है, सोहागपुर है। और एशिया की सबसे बड़ी कोल फील्ड भी कहां पर स्थापित की गई है, सोहागपुर में स्थापित की गई है। यूरेनियम खनिज वाला राज्य का एकमात्र जिला, मध्य प्रदेश का एकमात्र जिला है जहां से यूरेनियम खनिज उत्खनित किया जाता है। अमरकंटक ताप विद्युत केंद्र भी कहां पर है, शहडोल में है, और थोड़ा सा पार्ट इसका anuppur में भी आएगा। 300 मेगावाट का ये है प्लांट। देवलोंद सोन नदी पर बाणसागर बहुउद्देशीय अंतर्राज्यीय परियोजना निर्माणाधीन है। देवलोंद क्या है, सोन नदी के ऊपर बाणसागर बहुउद्देशीय अंतर्राज्यीय परियोजना क्या है, निर्माणाधीन है। आगे देखते हैं, देश की पहली किन्नर विधायक कौन है, शबनम मौसी। कहां से निर्वाचित हुई थी, सोहागपुर से निर्वाचित हुई थी। दोस्तों जबलपुर संभाग के अंदर अपन ने एक बात देखी थी, आ, कटनी जिले के अंदर आ, देश की पहली किन्नर महापौर कहां से निर्वाचित हुई थी, कटनी से निर्वाचित हुई थी। अब दोस्तों अगर बात की जाए कि किन्नरों को मतदान का अधिकार कब दिया गया, तो उन्नीस सौ चौरानवे में किन्नरों को मतदान का अधिकार दिया गया। ये आपको याद रखना है कि कब दिया गया मतदान का अधिकार। 1994 में किन्नरों को मतदान का अधिकार दिया गया। बाणगंगा मेला कहाँ पर लगता है? शहडोल में। बुढ़ार क्या है? ये स्वतंत्रता आंदोलन का प्रमुख केंद्र रहा था और बुढ़ार शहडोल में ही एक जगह है। रिलायंस ग्रुप द्वारा मीथेन गैस संयंत्र का स्थापित किया गया है, शहडोल में स्थापित किया गया है। अगला जिला देखते हैं दोस्तों, umariya jila. umariya jila दोस्तों मैप में यहाँ पड़ता है, ये umariya jila है। प्रदेश का सर्वाधिक लाख का उत्पादन होता है, प्रदेश का, मध्य प्रदेश का सर्वाधिक लाख उत्पादन कहाँ होता है? umariya जिले में होता है। उस लाख से चपड़ा बनाने का सरकारी कारखाना कहाँ पर स्थापित किया गया है? umariya जिले में लाख से चपड़ा बनाने का सरकारी कारखाना स्थापित किया गया है। क्लियर है दोस्तों? अगर लाख उत्पादन की बात करी जाए तो अगर पूछ लिया जाए कि भारत में सर्वाधिक लाख किस राज्य में उत्पादित होता है तो झारखंड में होता है, और उसके बाद दूसरे नंबर पर कौन सा आता है? मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में भी कहाँ पर? umariya में सर्वाधिक लाख का उत्पादन होता है। बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? umariya जिले में है। दोस्तों बात अगर बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान की बात करी जाए तो 32 पहाड़ियों से घिरा ये राष्ट्रीय उद्यान क्या है? यहाँ पर सर्वाधिक बाघ घनत्व है। मध्य प्रदेश में सर्वाधिक बाघ घनत्व पाया जाता है, मतलब 8 किलोमीटर में प्रति 8 किलोमीटर में एक बाघ यहाँ पर मिल जाता है। क्लियर है? और इसके बारे में पूछा जाता है कि बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान जो स्थापना कब हुई, तो 1968 में इसकी स्थापना हुई। और टाइगर प्रोजेक्ट कब बना, तो ये 1993 में टाइगर प्रोजेक्ट बनाया गया था। हर्रा से भिलाला निकाला जाता है। वीर सिंहपुर पाली, यहाँ पर क्या है दोस्तों? वीर सिंहपुर पाली में संजय गांधी ताप विद्युत केंद्र है। यहाँ पर एक ग्राम एक सरोज, एक ग्राम एक सरोवर योजना। दोस्तों ये क्या चीज है, एक ग्राम एक सरोवर योजना? यहाँ पर दोस्तों 2004 के 5 के आसपास की बात है, 803 मिनी डैम का निर्माण किया गया था। कहाँ पर? umariya जिले में 803 मिनी छोटे छोटे बांध बनाए गए थे और इसी की वजह से 2004 में Limca book of world record में नाम आया था umariya जिले का। क्लियर है? अगला देखते हैं, पानपट्टा क्या है? umariya का एक एरिया है जहाँ वो क्या है? कोयला क्षेत्र है। अगली बात करते हैं anuppur जिले की। anuppur जिला पड़ता है दोस्तों यहाँ पर मैप में आप देख रहे होंगे। अमरकंटक, अमरकंटक एक स्थान है anuppur का। नर्मदा, सोन, जोहिला और ये नदियां कहाँ से स्थापित उद्गमित होती हैं? अमरकंटक से उद्गमित होती हैं।
नर्मदा नदी पर जलप्रपात हैं, दो प्रमुख जलप्रपात हैं, कपिलधारा जलप्रपात और दुग्धधारा जलप्रपात, जो क्रमशः अमरकंटक से ये कपिलधारा है आठ किलोमीटर की और ये है नौ किलोमीटर की दूरी पर दुग्धधारा जलप्रपात है। तो ये किस नदी पर है? नर्मदा नदी पर ये दोनों जलप्रपात हैं, कपिलधारा और दुग्धधारा। और ये जो दो धाराएं हैं, शंभुधारा और दुर्गाधारा, ये दो धाराएं भी कहाँ पर हैं? नर्मदा नदी पर है, ये आप भी ध्यान रखना है। अमरकंटक ताप विद्युत केंद्र 300 मेगावाट हो गया। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय जनजातीय विश्वविद्यालय अमरकंटक में स्थापित किया गया है। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय जनजातीय विश्वविद्यालय अमरकंटक में स्थापित किया गया है। ये एशिया का प्रथम जनजातीय विश्वविद्यालय है। क्लियर है? पूरे एशिया का प्रथम जनजातीय विश्वविद्यालय है। आगे देखते हैं दोस्तों, यहाँ पर पर्यटक स्थल कौन कौन से हैं? माई की बगिया, माई का हाथी, नवग्रह मंदिर, आदिनाथ मंदिर और सर्वोदय मंदिर। तो दोस्तों यही था बस shahdol sambhag के अंदर ये जो इंपॉर्टेंट फैक्ट थे वो अपन ने देख लिए shahdol sambhag के। दोस्तों आगे के वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाइए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। धन्यवाद।